नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 11 सितंबर, दिन सोमवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। पटना हाईकोर्ट में 36 पदों के लिए निकली भर्ती। वाणिज्यिक वाहनों का Fitness certificate बनेगा online. B.Ed degree धारी उम्मीदवारों को BPSC ने दी बड़ी राहत। बिहार में यहां बनेगा Eklavya Center और Stadium. रिजर्व डे में गया भारत पाक मैच, अब आज होगा मुकाबला। अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। पटना हाईकोर्ट में 36 पदों के लिए निकली भर्ती। पटना उच्च न्यायालय के द्वारा पर्सनल असिस्टेंट के 36 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वह उम्मीदवार जो इस भर्ती के लिए आवेदन करना चाहते हैं वह पटना उच्च न्यायालय की आधिकारिक website Patna high court dot G O V dot in पर जाकर अपना online आवेदन कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 18 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। वहीं अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो जो उम्मीदवार इस पद के लिए आवेदन करना चाहते हैं उनके पास किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से किसी भी विषय में स्नातक की डिग्री होनी अनिवार्य है। इसके अलावा किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से कंप्यूटर एप्लीकेशन में कम से कम छह महीने का कोर्स का डिप्लोमा प्रमाण पत्र होना चाहिए। इस भर्ती से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए उम्मीदवार आधिकारिक साइट पर जारी की गई अधिसूचना को देख सकते हैं। Mission Indradhanush के तहत टीकाकरण करवा अपने बच्चों को जानलेवा बीमारियों से बचाएं। बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा शून्य से पाँच वर्ष आयु तक के बच्चों का टीकाकरण करवाया जा सके, इसके लिए Mission Indradhanush की शुरुआत की गई थी। बता दें कि Mission Indradhanush 5.0 के तहत आप अपने बच्चों का टीकाकरण करवा उसे बड़े जानलेवा बीमारियों से बचा सकते हैं। मालूम हो कि वर्ष 2023 के लिए Mission Indradhanush की शुरुआत आज यानी कि 11 सितंबर से हो रही है, जो कि 16 सितंबर तक चलेगी। वहीं 9 से 14 अक्टूबर तक इस Mission Indradhanush का दूसरा चरण चलाया जाएगा और 27 नवंबर से 2 दिसंबर तक तीसरा चरण। बता दें कि टीकाकरण के पहले पंजीकरण करवाना आवश्यक है, इसलिए आशा के सहयोग से you win app पर आप पंजीकरण करा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके बच्चे को पूरे टीके लगे हैं या नहीं, तो इसकी जानकारी आप अपने स्वास्थ्य कार्यकर्ता से संपर्क कर ले सकते हैं। वाणिज्यिक वाहनों का Fitness certificate बनेगा online. अब राज्य के सभी वाणिज्यिक वाहनों का Fitness certificate online जारी किया जाएगा। बता दें कि इसको लेकर कुछ दिनों तक ट्रायल किया गया था, जिसमें सफलता मिलने के बाद इस नई व्यवस्था को राज्य भर में लागू कर दिया गया है। यानी कि अब कमर्शियल वाहन मालिकों को या चालकों को फिटनेस प्रमाण पत्र के लिए डीटीओ या आरटीओ का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। अब वाणिज्यिक वाहन के मालिक परिवहन विभाग की website H T T P S colon slash slash V A H A N dot Parivahan dot G O V dot in slash V A H A N service slash V A H A N पर online अपॉइंटमेंट लेकर निर्धारित स्थल पर वाहन की फिटनेस जांच करा सकते हैं। मालूम हो कि इस संबंध में बिहार राज्य परिवहन आयुक्त के द्वारा पत्र जारी कर सूचना दे दी गई है।
Bihar के पर्यटन में आज हम बात करेंगे बराबर गुफाएं के बारे में। jehanabad जिले में ये गुफाएं स्थित है और चट्टानों को काट कर बनाई गई सबसे पुरानी गुफाएं हैं। इनमें से अधिकांश गुफाओं का संबंध मौर्य काल से है और कुछ में अशोक के शिलालेखों को देखा जा सकता है। ये गुफाएं बराबर और नागार्जुनी की जुड़वा पहाड़ियों में स्थित है। बराबर में ज्यादातर गुफाएं दो कक्षों की बनी है, जिन्हें पूरी तरह से ग्रेनाइट को तराश कर बनाया गया है, जिनमें से एक उच्च स्तरीय पॉलिश युक्त आंतरिक सतह और गूंज का रोमांचक प्रभाव पैदा करता है। इन गुफाओं का उपयोग आजीविका संप्रदाय के सन्यासियों द्वारा किया गया था, जिनकी स्थापना मक्खल गोसाल द्वारा की गई थी। वे बौद्ध धर्म के संस्थापक सिद्धार्थ गौतम और जैन धर्म के अंतिम एवं चौबीसवें तीर्थंकर महावीर के समकालीन थे। इसके अलावा इस स्थान पर चट्टानों से निर्मित कई बौद्ध और हिंदू मूर्तियां भी पाई गई हैं। B.Ed डिग्री धारी उम्मीदवारों को BPSC ने दी बड़ी राहत। वर्तमान में बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से आयोजित बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा में शामिल हुए अभ्यर्थियों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया जा रहा, लेकिन इस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अगर किसी अभ्यर्थी को परेशानी हो रही है तो वह अभ्यर्थी B.Ed अभ्यर्थी हैं। लेकिन अब BPSC के द्वारा B.Ed अभ्यर्थी को बड़ी राहत दे दी गई है। दरअसल बिहार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा ट्वीट कर यह जानकारी दी गई है कि टीआरई में उपस्थित होने वाले सीटीईटी, B.Ed आदि उम्मीदवारों को उनकी पात्रता साबित करने के लिए परीक्षा के परिणाम प्रस्तुत करने के लिए यथासंभव पर्याप्त समय प्रदान किया जाएगा। उन्होंने कहा कि मेरा मानना है कि टीआरई उम्मीदवारों के पास विषय संयोजन, पात्रता शर्तों, प्रमाण पत्र वैधता, पूर्वापेक्षाओं आदि के संबंध में कुछ प्रश्न हैं। उन्हें पहले विज्ञापन को पढ़ना चाहिए ध्यान से, और यदि अभी भी स्पष्ट नहीं है तो उन्हें स्पष्टीकरण के लिए शिक्षा BPSC कार्यालय से संपर्क करना चाहिए। अपने उद्यमी बनने का सपना ऐसे करे पूरा। अगर आप भी उद्यमी बनने का सपना रखते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि मुख्यमंत्री उद्यमी योजना अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए 15 से 30 सितंबर 2023 तक नए आवेदन लिए जाएंगे। ऐसे में इस योजना से जुड़ी विस्तृत जानकारी और प्रोजेक्ट कास्ट लिस्ट की जानकारी को लेकर M M U Y portal W W W dot Udyami dot Bihar dot G O V dot in पर विकसित कर सकते हैं। बता दें कि एक आवेदक किसी एक ही कैटेगरी में आवेदन कर सकता है। वहीं लाभार्थियों का चयन लॉटरी के माध्यम से किया जाता है। बता दें कि वित्तीय वर्ष 2023-24 में मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के तहत 8000 आवेदनों का चयन कैटेगरी एबीसी के रूप में किया जाएगा, जिसमें कैटेगरी ए में अंठावन परियोजनाओं के लिए 4000 लाभुकों का चयन किया जाएगा। तो वहीं कैटेगरी बी में चर्म एवं वस्त्र खाद्य प्रसंस्करण तथा अन्य क्षेत्र के 24 परियोजनाओं के लिए 3500 लाभुकों का चयन किया जाएगा। इसके अलावा कैटेगरी सी में बियाडा के औद्योगिक क्षेत्र में मात्र चर्म एवं वस्त्र क्षेत्र के पांच परियोजनाओं के लिए 500 लाभुकों का चयन किया जाएगा। हालांकि इस योजना का लाभ लेने वाले उम्मीदवारों के लिए कुछ पात्रता भी निर्धारित की गई है, जिसे पूरा करना उम्मीदवार के लिए अनिवार्य है। Begusarai में इस दिन लगेगा रोजगार मेला। अगर आप भी बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए काफी मददगार साबित हो सकता है। दरअसल 15 सितंबर को Begusarai के जिला नियोजनालय परिसर में रोजगार मेला आयोजित किया जाने वाला है, जिसमें 100 युवाओं को रोजगार का अवसर प्रदान किया जाएगा। इस बारे में जिला नियोजन पदाधिकारी राणा अमितेश के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस रोजगार मेला में शामिल होने वाले इच्छुक आवेदकों को एनसीएस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य होगा। ऐसे में उम्मीदवार अपने बायोडाटा के साथ 14 सितंबर तक फॉर्म को भर सकते हैं। बता दें कि इस दौरान अभ्यर्थियों के पास बायोडाटा, आधार कार्ड और पैन कार्ड संबंधित शैक्षणिक प्रमाण पत्र, अंक पत्र और पासपोर्ट साइज की दो रंगीन फोटो होनी आवश्यक है। इस रोजगार मेले में चयनित होने वाले अभ्यर्थियों को पहले तीन महीने के लिए ट्रेनिंग दी जाएगी और फिर उन्हें बिहार के किसी भी जिले में काम करने के लिए भेजा जाएगा। इस दौरान उन्हें सैलरी के अलावा इंसेंटिव सहित अन्य सुविधाएं भी उपलब्ध करवाई जाएंगी। बिहार में यहां बनेगा Eklavya Center और स्टेडियम। बहुत जल्द ही बिहार की राजधानी patna के मोकामा में भी अत्याधुनिक सुविधाओं से युक्त स्टेडियम का निर्माण किया जाएगा। बता दें कि इस बात की जानकारी बीते दिन बिहार सरकार के कला संस्कृति एवं युवा विभाग के मंत्री जितेंद्र कुमार राय के द्वारा रामजी दास मामराज धर्मशाला के जीर्णोद्धार में घोषणा कर दी गई है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में राज्य की खेल प्रतिभाओं को प्रोत्साहन देने की कई पहल हुई है। खेल विकास के लिए राज्य में बयालीस Eklavya Center चल रहा है। वहीं अब मोकामा में भी कबड्डी को बढ़ावा देने के लिए Eklavya Center का निर्माण किया जाएगा और इस केंद्र के मैदान का नामकरण कबड्डी में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मेडल जीतने वाली और मोकामा की बेटी शमा प्रवीण के नाम पर रखा जाएगा। उन्होंने कहा कि राज्य के खेल प्रतिभागी जो मेडल जीत रहे हैं उन्हें अब बिहार सरकार के द्वारा बिना किसी परीक्षा के डीएसपी रैंक स्तर तक की नौकरी दी जा रही है। यानी कि अब खेलोगे, कूदोगे, पढ़ोगे बिहार। बिहार में इक्यासी हजार पाँच सौ पंचानवे अयोग्य किसानों को लौटानी होगी किस्त। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत सरकारी बैंकों से राशि प्राप्त करने वाले राज्य के इक्यासी हजार पाँच सौ पंचानवे अयोग्य किसानों से लगभग इक्यासी दशमलव पाँच नौ करोड़ रुपए वापस लिए जाने की प्रक्रिया में बिहार सरकार के द्वारा तेजी लाने का निर्देश दिया गया है। बता दें कि इन सभी किसानों को केंद्र सरकार के द्वारा आयकर चुकाने या अन्य कारणों से अयोग्य पाया गया है। इस बारे में बिहार सरकार के निदेशक आलोक रंजन घोष के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि राज्य स्तरीय बैंकर समिति की हालिया बैठक में बैंकों के सभी वरिष्ठ अधिकारियों को अयोग्य किसानों से राशि वापस लेने की प्रक्रिया शुरू करने को सर्वोच्च प्राथमिकता देने को कहा गया है और यह सलाह भी दी गई है कि यदि आवश्यक हो तो अयोग्य किसानों को नए सिरे से रिमाइंडर भेजा जाए और इसके अलावा अयोग्य किसानों के खाते से लेन देन पर रोक लगाने का भी निर्देश दिया गया है। उन्होंने कहा कि योजना के जिन लाभार्थियों को सरकार के द्वारा आयकर का भुगतान करने या अन्य कारण से अयोग्य पाया है उन्हें अब तक प्राप्त राशि सरकार को वापस करनी होगी। Bihar Board coaching के लिए प्रवेश पत्र आज हो सकता है जारी। Bihar Board coaching में मेधावी विद्यार्थियों के लिए इंजीनियरिंग और मेडिकल में नामांकन के लिए आयोजित प्रवेश परीक्षा का प्रवेश पत्र आज यानी कि सोमवार को जारी किया जा सकता है। ऐसे में इस परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थी बोर्ड की आधिकारिक website coaching dot Bihar board online dot com पर जाकर अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। बता दें कि परीक्षा में शामिल होने वाले जिन भी अभ्यर्थियों को चिन्हित किया जाएगा उन्हें बिहार की राजधानी patna, muzaffarpur, छपरा, दरभंगा, saharsa, purnea, भागलपुर, munger और गया प्रमंडल में इंजीनियरिंग और मेडिकल के कोचिंग में निःशुल्क प्रवेश मिलेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह परीक्षा 17 सितंबर 2023 को आयोजित होने वाली है।
मातृभाषा को लेकर बिहार के राज्यपाल का बयान। बीते दिन रविवार को बिहार के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा patna के एक होटल में बिहार की भाषाओं और साहित्य पर आधारित आखिर बिहार उत्सव 2023 के शुभारंभ के मौके पर दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का उद्घाटन किया गया। इस दौरान उन्होंने मातृभाषा को लेकर कहा कि अपनी मातृभाषा को लेकर हमारे अंदर कोई हीनता की भावना नहीं होनी चाहिए, बल्कि हमें गर्व करनी चाहिए। इसके साथ ही हमारे अंदर अन्य भाषाओं को लेकर भी कोई कटुता नहीं होनी चाहिए। उन्होंने अपने गोवा विधानसभा अध्यक्ष के पद का अनुभव साझा करते हुए कहा कि मैंने अंग्रेजी की जगह कोंकणी में विधानसभा के कामकाज को बढ़ावा दिया। शुरुआत में काफी विरोध किया गया, लेकिन बाद में काफी सकारात्मक बदलाव देखने को मिले। उन्होंने वाचिक परंपरा का हवाला देते हुए कहा कि हमारी मातृभाषा को आगे बढ़ाने में इसका बहुत योगदान है। हालांकि यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि इन भाषाओं में लिखित साहित्य की कमी है, जिसे दूर किया जाना आवश्यक है। उन्होंने कहा कि अगर हमें अंग्रेजी नहीं आती है तो यह लज्जा का विषय नहीं है, लेकिन अगर हमें अपनी मातृभाषा का ज्ञान नहीं है तो यह बेशक हमारे लिए लज्जा की बात है। उन्होंने लोगों से मगही, मैथिली, बज्जिका, अंगिका और भोजपुरी में बोलने, लिखने और पढ़ने पर भी जोर दिया। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे संदीप सिंह के बारे में। संदीप सिंह एक भारतीय फिल्म निर्माता हैं जो हिंदी फिल्मों में काम करते हैं। उन्होंने एक पत्रकार के रूप में अपना करियर शुरू किया और बाद में 2011 में सीईओ के रूप में भंसाली प्रोडक्शन में शामिल हो गए। उन्होंने 2015 में फिल्म निर्माण कंपनी लीजेंड स्टूडियो की स्थापना की। सिंह को मैरी कॉम, अलीगढ़, सरबजीत भूमि, पीएम नरेंद्र मोदी और जैसी फिल्मों के निर्माण के लिए जाना जाता है। उन्होंने 2015 में फिल्म निर्माण कंपनी लीजेंड स्टूडियो की स्थापना की। सिंह को मैरी कॉम, अलीगढ़, सरबजीत भूमि, पीएम नरेंद्र मोदी और जैसी फिल्मों के निर्माण के लिए जाना जाता है। सिंह ने 2001 में टाइम्स ग्रुप के साथ एक मनोरंजक पत्रकार के रूप में अपना करियर शुरू किया और बॉम्बे टाइम्स और नवभारत टाइम्स दोनों के लिए कॉलम और लेख लिखे। इस दौरान टाइम्स ग्रुप ने अपना रेडियो चैनल रेडियो मिर्ची शुरू किया और संदीप को शो प्रोड्यूसर बनने का पहला मौका मिला। बाद में उन्हें रेडियो मिर्ची में मनोरंजन प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया। वह 2005 में मनोरंजन प्रमुख के रूप में रेडियो सिटी में शामिल हुए और कई शो लॉन्च किए। वह 2007 में राष्ट्रीय मनोरंजन प्रमुख के रूप में बिग एफएम में चले गए। उन्होंने 2008 में एसओएल एंटरटेनमेंट के साथ कलर्स चैनल पर अपना पहला स्वतंत्र शो डांसिंग क्वीन का निर्माण किया। वह 2011 में संजय लीला भंसाली के प्रोडक्शन हाउस भंसाली प्रोडक्शन में सीईओ के रूप में शामिल हुए, जहां उन्होंने राउडी राठौर, शिरीन फरहाद की तो निकल पड़ी, रामलीला, मैरी कॉम और स्टार प्लस पर एक टेलीविजन श्रृंखला सरस्वती चंद्र का निर्माण किया। बिहार पुलिस भर्ती के लिए इस वजह से पैंतालीस हजार प्रवेश पत्र नहीं होंगे जारी। बिहार पुलिस में सिपाही के इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पदों पर भर्ती के लिए कुल 18 लाख आवेदन मिले हैं, लेकिन इनमें से पैंतालीस हजार आवेदन ऐसे हैं जिनके लिए प्रवेश पत्र जारी नहीं किया जाएगा, क्योंकि इनके आवेदनों में त्रुटि पाई गई है। इसकी जानकारी website H T T P S colon slash slash W W W dot C S B C dot B I H dot N I C dot in पर अपलोड है। बता दें कि सबके अलावा केंद्रीय चयन परिषद के द्वारा इस परीक्षा को लेकर कार्यक्रम जारी कर दिया गया है, जिसके तहत सभी जिला पदाधिकारी को एक, सात और पंद्रह अक्टूबर को दो पालियों में लिखित परीक्षा के लिए परीक्षा संयोजक मनोनीत करने के लिए पत्र लिखा गया है। बता दें कि पहली पाली की परीक्षा की शुरुआत सुबह दस बजे से होगी, जो कि दोपहर दो बजे तक चलेगी। वहीं दूसरी पाली की परीक्षा की शुरुआत दोपहर तीन बजे से होगी, जो कि शाम पाँच बजे तक चलेगी। परीक्षा कदाचार मुक्त हो सके इसके लिए परीक्षा केंद्र पर सीसीटीवी, बायोमेट्रिक अटेंडेंस, जैमर व फोटोग्राफी की भी व्यवस्था की गई है। vaishali में तिरासी कार्टन अंग्रेजी शराब बरामद। Bihar में शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले हमें सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जी तोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास ज्यादा कमी देखने को नहीं मिल रही, बल्कि शराब तस्कर आए दिन तस्करी के लिए नए नए तरीकों का निजात करते हुए पाए जा रहे हैं। बता दें कि ताजा मामला Bihar के vaishali के गोरौल थाना क्षेत्र के बड़ेबा गांव का है, जहां गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस के द्वारा छापेमारी करते हुए एक ट्रक और दो लग्जरी गाड़ी से तिरासी कार्टन विदेशी शराब बरामद किया गया है। इसके साथ ही इस दौरान मौके से एक ट्रक, दो लग्जरी गाड़ी और एक बाइक बरामद की गई है। इस बारे में महुआ एसडीपीओ सुरभ सुमन के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि पुलिस ने कार्रवाई करते हुए शराब तस्करी में शामिल एक ट्रक, एक स्कॉर्पियो, एक सफारी और एक बाइक बरामद की है और साथ ही तिरासी कार्टन विदेशी शराब भी बरामद किया है। Bihar में बारिश को लेकर कोई अलर्ट नहीं। Bihar में पिछले कुछ दिनों से हो रही बारिश की वजह से लोगों को गर्मी से काफी राहत मिली थी। वहीं अगर हम आज यानी कि 11 सितंबर के मौसम की बात करें तो मौसम विभाग के द्वारा जारी पूर्वानुमान के अनुसार आज राज्य में बारिश को लेकर कोई अलर्ट जारी नहीं किया गया है। वहीं अगर कल यानी कि 12 सितंबर के मौसम की बात करें तो राज्य के उत्तरी एवं दक्षिण पश्चिमी भागों के जिलों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघ गर्जन होने की संभावना जताई गई है। इस दौरान राज्य में बारिश को लेकर विभाग के द्वारा येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं इसके बाद एक बार फिर से मौसम विभाग के द्वारा 14 सितंबर 2023 तक राज्य में बारिश को लेकर कोई अलर्ट जारी नहीं किया गया है। मालूम हो कि पिछले कुछ दिनों से हो रही बारिश से आम लोगों के साथ साथ किसानों को भी काफी राहत मिली है। Bihar के जेलों में कैदी खान सर से लेते हैं online क्लास। Bihar के बांका जेल के द्वारा राज्य स्तर पर एक नया आयाम कर दिया गया है। दरअसल राज्य में ऐसा पहली बार हुआ है जब जेल के अंदर बंद साक्षर युवा बंदियों को विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी के लिए स्मार्ट क्लास की शुरुआत की गई है, जिसके माध्यम से वे प्रसिद्ध online चर्चित शिक्षकों से पढ़ाई करते हैं, जिसमें प्रसिद्ध खान सर के अलावा देश स्तर के कई चर्चित प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने वाले शिक्षक शामिल हैं। बता दें कि जेल में यह नया कीर्तिमान इस साल शिक्षक दिवस के अवसर पर रचा गया है। वर्तमान में इस स्मार्ट क्लास में बांका जेल के उन 25 बंदियों को जोड़ा गया है जो इंटर पास और स्नातक पास हैं। जेल प्रशासन ने इन युवाओं के जीवन को सुधारने के लिए यह नया प्रयोग किया है, जहां प्रोजेक्टर के माध्यम से बंदियों को देश के चर्चित शिक्षकों को क्लास online करवाया जाता है। बता दें कि प्रतिदिन एक से तीन बजे तक क्लास करवाया जाता है। वहीं इसके बाद पुस्तकालय में इन बंदियों को अभ्यास की भी सुविधा दी जाती है।
सीएम नीतीश ने 11-12 सितंबर को बुलाई बैठक। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा भी तैयारी की शुरुआत कर दी गई है। बता दें कि सीएम नीतीश के द्वारा 11 और 12 सितंबर को जदयू के सभी जिला और प्रखंड अध्यक्षों, सभी जिला और विधानसभा प्रभारी की एक बैठक बुलाई गई है। इस बारे में जेडीयू के वरिष्ठ नेता और मंत्री श्रवण कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि यह बैठक एक रूटीन बैठक है, लेकिन 2024 चुनाव को लेकर हम लोगों की तैयारी चल रही है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपने आवास पर पार्टी के सभी जिला अध्यक्षों और विधानसभा प्रभारी के साथ बैठकर 2024 चुनाव को लेकर फीडबैक लेंगे। उनकी यह मीटिंग दो दिनों तक 11 और 12 सितंबर को चलेगी। उन्होंने कहा कि यह कोई नई बात नहीं है, हमारे नेता तो लगातार पार्टी नेताओं से मिलते रहते हैं। इस मीटिंग में संगठन को धारदार बनाने के लिए उन्हें टिप्स भी दिए जाएंगे। 2024 के लिए जब चुनाव की घोषणा होगी तो इंडिया गठबंधन के तहत भाजपा को सभी सीटों पर हराएंगे। इस बैठक में 700 से 800 नेताओं को बुलाया गया है। उन्होंने बताया कि इस बैठक के लिए पूरे आयोजन की जिम्मेदारी जदयू संगठन से जुड़े हुए मुख्यालय के नेताओं को दी गई है। 2024 को लेकर तेजस्वी ने Mission 24 को किया एक्टिव। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों की ओर से तैयारी शुरू कर दी गई है। इसी कड़ी में अब बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा भी अपनी सरकारी आवास पांच देश रत्न मार्ग में बीते दिन आरजेडी कोटे के मंत्रियों, पार्टी विधायकों को विधान पार्षदों के साथ बैठक आयोजित की गई, जिसमें उन्होंने पार्टी कार्यकर्ताओं को कई दिशा निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि पार्टी को बूथ स्तर तक मजबूत किया जाए, महागठबंधन सरकार में सभी दलों में बेहतर तालमेल रहे, एकजुटता बनी रहे, नेता अपने क्षेत्र में समय दे, जनता से मिले और उनकी समस्याओं को सुने। उन्होंने कहा कि हमें केंद्र सरकार की विफलताओं को जन जन तक पहुंचाने का काम करना है। अमेरिका के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात के बाद सीएम नीतीश का बड़ा बयान। जी बीस शिखर सम्मेलन के रात्रि भोज में शामिल होने के लिए बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के निमंत्रण पर दिल्ली पहुंचे थे, जहां उन्होंने रात्रि भोज में अमेरिका के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। वहीं मुलाकात के बाद सीएम नीतीश के द्वारा बीते दिन एक बड़ा बयान दिया गया। उन्होंने कहा कि रात्रि भोज के दौरान वह करीब चार घंटे तक भारत मंडपम में रहे, सब कुछ काफी बढ़िया रहा। इस दौरान उन्होंने कई अलग अलग नेताओं से मुलाकात की। उन्होंने कहा कि उन्हें राष्ट्रपति की ओर से निमंत्रण भेजा जा गया था, जिस वजह से वह वहां पहुंचे थे। मालूम हो कि रात्रि भोज से जुड़ी सीएम नीतीश की एक तस्वीर भी सामने आई है, जिसमें वे टेबल पर असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा के साथ बैठे नजर आए, जो आमतौर पर भाजपा की प्रतिद्वंदी दलों के खिलाफ मुखर दिखते हैं। वहीं उनके साथ भाजपा सांसद निशीथ प्रमाणिक भी मौजूद थे। इसके अलावा नीतीश कुमार के बगल में केंद्रीय राज्य मंत्री अनुप्रिया पटेल दिख रही हैं। नीतीश कुमार की केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे के साथ भी एक फोटो सामने आई है और इसके अलावा कई अन्य नेताओं के साथ भी उनकी तस्वीर सामने आई है। प्रशांत किशोर का सीएम नीतीश पर हमला। जनसुराज के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने नीतीश कुमार की राजनीतिक महत्वाकांक्षा की पोल खोलते हुए कहा कि नीतीश कुमार को पता था कि आगामी 2024 में लोकसभा का चुनाव जीतने के बाद भाजपा सबसे पहले उन्हें मुख्यमंत्री की कुर्सी से हटाती और कहती कि अब हमारा मुख्यमंत्री होगा। भाजपा की मजबूरी लोकसभा के चुनाव तक है। लोकसभा में भाजपा एक बार जीत कर आ जाती तो उनकी सरकार दिल्ली में बन जाती फिर उनको बिहार में मुख्यमंत्री के पद से हटा देती। नीतीश कुमार ने अनुमान लगाने के बाद बीजेपी का साथ छोड़कर महागठबंधन की व्यवस्था बना ली ताकि 2025 तक मुख्यमंत्री के पद पर बने रहें। नीतीश कुमार ने कहा कि अगला चुनाव तेजस्वी यादव के नेतृत्व में लड़ा जाएगा। लोगों को ये समझ नहीं आ रहा कि वो ऐसा क्यों बोल रहे हैं। नीतीश कुमार बिना सोचे समझे कुछ नहीं बोलते। नीतीश कुमार को न तेजस्वी से प्यार है, न कभी वो आरजेडी के समर्थित हो सकते हैं अपने पूरे जीवन में। रिजर्व डे में गया भारत पाक मैच, अब आज होगा मुकाबला। लगातार बारिश और खराब आउटफील्ड की वजह से बीते दिन कोलंबो में खेले जा रहे भारत और पाकिस्तान के बीच मैच अब रिजर्व डे में चला गया है, यानी कि अब यह मुकाबला आज यानी कि 11 सितंबर को खेला जाएगा। बता दें कि आज पूरे 50 ओवर का खेल खेला जाएगा, जिसमें टीम इंडिया चौबीस दशमलव शून्य एक ओवर से आगे खेलेगी। मालूम हो कि बारिश आने तक चौबीस दशमलव शून्य एक ओवर का खेल इंडिया के द्वारा खेला जा चुका है और इस दौरान इंडिया ने दो विकेट खोकर एक सौ सैंतालीस रन बनाए, जिसमें राहुल सत्रह और विराट कोहली आठ पर नाबाद है। वहीं इससे पहले रोहित शर्मा छप्पन और शुभमन गिल अंठावन रन बनाकर शतकीय साझेदारी पर आउट हुए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रोहित शर्मा और शुभमन गिल के द्वारा सोलह दशमलव चार ओवर में पहले विकेट के लिए एक सौ इक्कीस रन की साझेदारी की गई। रोहित और गिल के बीच हुई साझेदारी ने सचिन और विराट कोहली के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है। दरअसल सचिन और विराट की जोड़ी ने दो बार एशिया कप में दो बार शतकीय साझेदारी की है। ऐसे में अब रोहित शर्मा और शुभमन गिल के द्वारा भी एशिया कप में दो शतक की साझेदारी कर ली गई है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। आज ही के दिन वर्ष 1803 को द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध के अंतर्गत दिल्ली लड़ाई की शुरुआत की गई थी। सितंबर वर्ष 1906 को महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका में सत्याग्रह आंदोलन आरंभ किया। विश्व वन्यजीव कोष का स्थापना 1961 में हुई। भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान 1965 में भारतीय सेना ने बड़ी कामयाबी हासिल करते हुए दक्षिण पूर्वी लाहौर के निकट बुड़की शहर पर कब्जा कर लिया था। शिकागो में अठारह सौ तिरानवे को विश्व धर्म सम्मेलन में स्वामी विवेकानंद ने कट्टरता, सहिष्णुता और सभी धर्मों में निहित सच्चाई पर ऐतिहासिक भाषण दिया। भारत के पूर्व प्रधान न्यायाधीश पी एन भगवती 2006 में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार समिति में चौथी बार पुनर्निर्वाचित हुए। सुब्रमण्यम भारती का जन्म अठारह सौ बिरासी में हुआ। भारत के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, सामाजिक कार्यकर्ता और प्रसिद्ध गांधीवादी नेता विनोबा भावे का जन्म अठारह सौ पंचानवे में हुआ। प्रसिद्ध मराठी साहित्यकार आत्माराम रावजी देशपांडे का जन्म 1901 में हुआ। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भारत की ओर से पहला शतक जमाने वाले क्रिकेटर लाला अमरनाथ का जन्म 1911 में हुआ। आधुनिक काल के प्रसिद्ध हिंदी व राजस्थानी लेखक कन्हैयालाल सेठिया का जन्म उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ। दक्षिण भारतीय अभिनेत्री श्रेया saran का जन्म उन्नीस सौ बिरासी में हुआ। प्रगतिशील भारतीय कवि मुक्ति बोध गजानन माधव का निधन उन्नीस सौ चौसठ में हुआ। भारतीय गुरु नीम करोली बाबा का निधन उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ। हिंदी कवयित्री और हिंदी साहित्य में छायावादी युग के चार प्रमुख स्तंभों में से एक महादेवी वर्मा का निधन उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ। वेलकम, आज हम बात करेंगे रोजगार के अवसर प्रदान करने के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे रोजगार के अवसर प्रदान करने के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि एक फर्जी website H T T P colon slash slash S A M A G R A Shiksha dot O R G Sarva Shiksha Abhiyan की आधिकारिक वेबसाइट होने का दावा कर रही है और रोजगार के अवसर प्रदान कर रही है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि वेबसाइट भारत सरकार से संबद्ध नहीं है। आधिकारिक website H T T P S colon slash slash S A M A G R A dot education dot G O V dot in है।
online risk से बचाने के लिए स्नैपचैट ने पेश किया सेफ्टी फीचर। online risk से बच्चों को बचाए रखने के लिए स्नैपचैट ने एक नया फीचर ऐप में जोड़ा है। कंपनी एक स्ट्राइक सिस्टम और डिटेक्शन टेक्नोलॉजी ऐप में लाई है जो ऐसे अकाउंट्स को ब्लॉक करेगा जो लोगों को गलत तरह का कंटेंट भेज रहे हैं। इस फीचर की मदद से बच्चों को प्लेटफॉर्म पर सुरक्षित रखने में कंपनी को मदद मिलेगी। इसकी वजह से छोटे बच्चों को वो कंटेंट नहीं कर पाएंगे जिन्हें वे नहीं जानते हैं या जो उनके म्यूचुअल फ्रेंड लिस्ट में नहीं है। स्नैपचैट की पेरेंट कंपनी स्नैप इंक का कहना है कि अगर ऐसे लोग जिनके साथ बच्चों का आपसी संपर्क नहीं है या जिन्हें वे नहीं जानते, वे अगर उन्हें अपने साथ जोड़ने की कोशिश करते हैं तो किशोरों के लिए एक पॉपअप मैसेज फ्लैश होगा जिसमें उन्हें अकाउंट की रिपोर्ट और ब्लॉक करने का ऑप्शन मिलेगा। दुनिया के 50 प्रतिशत ग्लेशियर हो जाएंगे गायब। जर्नल साइंस में प्रकाशित एक अध्ययन से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि दुनिया में तापमान में 1.5 डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी हो जाती है तो दुनिया के 50 प्रतिशत ग्लेशियर गायब हो जाएंगे और सन 2100 तक समुद्र के स्तर में 9 सेंटीमीटर की वृद्धि हो जाएगी। बता दें कि अध्ययन के अनुसार ग्लेशियर सन 2100 तक अपनी द्रव्यमान का 40 प्रतिशत तक हो सकता है। वहीं अगर तापमान में 2.7 डिग्री सेल्सियस तक की वृद्धि होती है तो मध्य यूरोप, पश्चिम कनाडा और अमेरिका के लगभग सभी ग्लेशियर पिघल जाएंगे। इसके अलावा अगर तापमान में 4 डिग्री सेल्सियस तक की वृद्धि होती है तो दुनिया के 80 प्रतिशत ग्लेशियर पिघल जाएंगे और समुद्र के स्तर में 15 सेंटीमीटर की वृद्धि हो जाएगी। इस बारे में कार्नेगी के सहायक डेविड राउस ने जानकारी देते हुए बताया कि तापमान में जितनी भी वृद्धि हो ग्लेशियर को बहुत नुकसान होने वाला है, यह अपरिहार्य है। मालूम हो कि तेजी से पिघलते ग्लेशियर मीठे पानी की उपलब्धता, परिदृश्य, पर्यटन, पारिस्थितिकी तंत्र, खतरों की आवृत्ति तथा गंभीरता और समुद्र के स्तर में वृद्धि को प्रभावित करते हैं। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि BPSC, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में आठ सितंबर को कौन सा दिवस मनाया गया? ऑप्शन ए महिला दिवस, ऑप्शन बी बाल दिवस, ऑप्शन सी अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस। अगला सवाल, हाल ही में जी बीस इंडिया मोबाइल एप्लीकेशन द्वारा कितनी भाषाओं में जी बीस संबंधित जानकारी दी जाएगी? ऑप्शन ए दस भाषाओं, ऑप्शन बी पंद्रह भाषाओं, ऑप्शन सी बीस भाषाओं, ऑप्शन डी पच्चीस भाषाओं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए दस भाषाओं। अगला सवाल, हाल ही में एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2023 में भारतीय टीम ने कौन सा पदक जीता है? ऑप्शन ए स्वर्ण पदक, ऑप्शन बी सिल्वर पदक, ऑप्शन सी कांस्य पदक, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी कांस्य पदक। अगला सवाल, राजगीर में स्थित विश्व शांति स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? ऑप्शन ए चीनियों ने, ऑप्शन बी तिब्बतन लोगों ने, ऑप्शन सी जापानियों ने, ऑप्शन डी कोरियन लोगों ने। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी जापानियों ने। अगला सवाल, 1860 के दशक में किन जगहों पर संथालों ने अपनी सरकार की घोषणा कर दी थी? Option A Munger Bhagalpur, option B Bhagalpur Rajmahal, option C Gaya Munger, option D Shahabad Gaya. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी भागलपुर राजमहल। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है धनुप्रिया शिव कुमार पासवान, प्रियांश उत्तम राज, चंद्रदीप, कमलेश शर्मा, नुन्नू गोलू कुमार, ए एस दिनेश, कस्तूरी कुमारी, रंजीत मिश्रा, राजीव कुमार, पंकज कुमार दास, गुंजा कुमारी, रविशंकर, मोहम्मद सकीर हुसैन, बाबूलाल मरांडी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप अपने रोज के जीवन में आम बोलचाल में किस भाषा का सबसे ज्यादा इस्तेमाल करते हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।